आप सबका मेरे चैनल में स्वागत है। फिर क्या चलते हैं किचन की तरफ। अगर घर में कोई सब्जी ना हो तो ये यम्मी सी सब्जी तो बनाना पड़ती है, जिसको देखते ही मुंह में पानी आ जाए, खाते ही बिल्कुल आनंद आ जाए। तो फिर क्या बनाना शुरू करते हैं। ये मैंने एक कटोरी मसूर की दाल को एक घंटे पहले से ही भिगा के रखा था। इसको दो तीन बार अच्छे से वॉश कर लिया। अब इसको मिक्सी जार में पूरी दाल को एक बार में ही ट्रांसफ़र कर देंगे। देखिए इस तरीके से, और पानी बिल्कुल नहीं लगाना है इसमें, बगैर पानी के ऐसे ही पीस के हम तैयार कर लेंगे। देखिए इस तरीके से दाल मैंने बिल्कुल पीस के तैयार कर ली है और दाल को बिल्कुल बारीक पीसना है, ना मोटा ना पतला, बिल्कुल मीडियम दाल पीस के तैयार करनी है। देखिए इस तरीके से अब दाल पिस गई है। अब इसको एक बॉल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। देखिए इस तरीके से सारी दाल को मैंने बॉल में ट्रांसफ़र कर लिया है। अब दाल को एक मिनट के लिए रेस्ट के लिए छोड़ देते हैं। इधर हम पेस्ट बना के तैयार कर लेते हैं। लहसुन, प्याज, हरी मिर्च इनको मैंने धुल के पहले से ही कट कर लिया था, मिक्सी जार में ट्रांसफ़र कर लिया। आधे छोटे चम्मच जीरा और धनिया डाल देंगे। अब इसका भी पेस्ट बना के तैयार कर लेंगे। पेस्ट बन के बिल्कुल तैयार हो चुका है। इधर एक मिनट दाल को हो गए थे रखे हुए हैं। अब इस दाल में कुछ मसाले मिला लेते हैं। आधे छोटे चम्मच से भी कम हल्दी, मिर्च और नमक, इन तीनों को अच्छे से मिला देंगे और इसको कम से कम पाँच मिनट तक बहुत अच्छे से फेंट लेंगे। लहसुन प्याज का जो पेस्ट बनाया था वो भी डाल देंगे एक चम्मच। अब इसको अच्छे से फेंट लेंगे। एक ही राउंड में घुमाना है, यानी कि एक साइड से ही, और इसकी कम से कम पाँच मिनट तक इसको बहुत अच्छे से फेंट लेनी है, जिससे ये पकौड़ियाँ हल्की भी बनेंगी, एयर चली जाएगी तो बहुत अच्छी सी पकौड़ियाँ बनके तैयार होंगी। इधर दाल मेरी फिट गई थी। इधर मैंने गैस ऑन करके कढ़ाई चढ़ा दी है। अब इसमें ऑयल लगा दिया है। ऑयल अच्छे से हो गया था। अब हम छोटी छोटी इसमें पकौड़ियाँ तोड़ देंगे। आप बड़ी भी तोड़ सकती हैं, आपको जैसा शेप पसंद हो उस शेप की आप तोड़ सकती हैं। देखिए इस तरीके से मैं पहले बैच की छोटी छोटी पकौड़ियों को हम तोड़ देंगे। देखिए इस तरीके से मैंने सारी पकौड़ियों को एक बैच की तोड़ दी हैं। अब इनको सिकने में दो मिनट का समय लग जाएगा। अब इनको उलट पलट कर देंगे और जो थोड़ी सी ज्वाइंट हो गई हैं उनको करछली की सहायता से अलग भी कर देंगे। देखिए अब इनको उलट पलट कर देंगे और इनको अच्छे से सेक लेंगे। यकीन मानिए ये पक, मसूर की दाल की पकौड़ी की सब्ज़ी बहुत टेस्टी लगती है। जब भी आपके घर में सब्जी ना हो तो इस तरीके की सब्जी आप बना सकती हैं। बच्चे, पतिदेव सभी बहुत खुश होंगे और ये सब्जी बहुत टेस्टी लगती है, खाने में भी टेस्टी लगती है, देखने में भी टेस्टी लगती है। देखिए इस तरीके से मैंने सारी पकौड़ियों को उलट पलट कर दिया है और मेरी वीडियो को फुली वॉच कीजिए। देखिए इस तरीके से पकौड़ियाँ मेरी बिल्कुल सिक के तैयार हो चुकी हैं।
बिल्कुल अच्छे से सिक गई हैं। अब इसको एक थाली या प्लेट में निकाल लेंगे। देखिए, इस तरीके से मैं थाली में अपनी पकौड़ियों को निकाल लूँगी। एक बैच की सिक्के तैयार हो गई हैं। अब हम दूसरे बैच की भी पकौड़ियों को डाल देते हैं। देखिए, इस तरीके से वही प्रोसेस हम दूसरी बार भी करेंगे और इस तरीके से छोटी छोटी पकौड़ियों को हम तोड़ देंगे, क्योंकि ये जब अच्छे से ग्रेवी में डिप होएँगी और उसके बाद बहुत बड़ी बड़ी हो जाएँगी। इस तरीके से मैंने थोड़ी सी साइज़ को छोटा रखा है। अब इसको भी उलट पलट करके दो मिनट का समय लेके इनको भी अच्छे से सेक लेंगे। और ये भी पकौड़ियाँ हमारी बहुत अच्छे से सिक गई हैं। अगर आज आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक और सब्सक्राइब करना, बेल आइकन के बटन को ज़रूर प्रेस करना। देखिए, इस तरीके से ये भी पकौड़ियाँ मेरी सिक के तैयार हो चुकी हैं। अब इसको भी थाली में निकाल लेंगे। अब तीसरे बैचेस की पकौड़ियों को भी डाल देंगे। देखिए, देखने में कितनी बढ़िया सिक्के तैयार हुई हैं। अब हम तीसरे बैच की भी डाल देंगे। इस तरीके से एक कटोरी दाल की पकौड़ी को मैंने तीन बैचेस में फ्राई किया है और ये बहुत जल्दी सिक जाती हैं और सब्जी भी बहुत जल्दी बन जाती है। बहुत कम सामान में बहुत हेल्दी सब्जी भी है। जब भी सब्जी ना हो तो इस तरीके की सब्जी आप मेहमानों को भी खिला सकते हैं और ख़ुद भी बना के खा सकते हैं। देखिए, इस तरीके से ये इनको भी मैंने उलट पलट कर दिया है और ये भी सिक्के अच्छे से तैयार हो गई हैं। गैस को स्लो कर देंगे। अब इस बैच की पकौड़ियों को भी निकाल लेंगे। इस तरीके से मेरी पकौड़ियाँ सिक्के बिल्कुल तैयार हो चुकी हैं। मैं आपको दिखा देती हूँ कितनी बढ़िया सिकी हैं। देखिए, बिल्कुल मुलायम कितनी बढ़िया सिक्के तैयार हुई हैं। अब इसमें आधे छोटे चम्मच जीरा और धनिया और दो तेज़पात के पत्ते डाल देंगे। अब इनको बहुत अच्छे से भुनने देंगे। जीरा थोड़ा भुनने में समय लगाता है और ये धनिया थोड़ा भुनने में समय लगाता है। जीरा तो बहुत जल्दी भुन जाता है। इस तरीके से देखिए धनिया खूब अच्छे से भुनने लगा है। अब हमने जो पेस्ट बना के रखा था, लहसुन, प्याज, हरी मिर्च और जीरा और धनिया का, उस पेस्ट को डाल देंगे और सारे पेस्ट को हम डाल देंगे। थोड़ा सा मिक्सी जार के पानी को भी धुल के डाल देंगे।
देखिए, इस तरीके से आधे मिनट तक मैंने प्याज को अच्छे से भून लिया है और मिक्सी जार के पानी को भी डाल दिया धुल के। अब इसमें मसाले डाल देते हैं। एक चम्मच पिसी हुई हल्दी डाल देंगे, एक चम्मच पिसी हुई मिर्च डाल देंगे। अब इन मसालों को बहुत अच्छे से भून लेंगे। धनिया हमने पहले ही प्याज में पीस लिया था, इसलिए हमने पिसा हुआ धनिया नहीं डाला है। देखिए, इस तरीके से मसाले को भूनने में भी तीन मिनट का समय लग जाएगा और मसाले को भी बहुत अच्छे से भून लेंगे। जब तक मसाला खुशबू और तेल ना छोड़ दे, जब तक हमें कंटिन्यू मसाले को अच्छे से भून लेना है। एक बड़ी चम्मच हमने कस्तूरी मेथी डाल दी है, इससे सब्जी का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार और ये गोल्डी सब्जी मसाला का पैकेट है, इसको भी डाल देंगे। इससे सब्जी में बहुत अच्छा सा टेस्ट बढ़ जाता है और अदर कोई मसाले डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। अब इन मसाले को थोड़ा सा और भून लेंगे। देखिए, मसाला बिल्कुल बहुत अच्छे से भुन गया है, कढ़ाई भी छोड़ने लगा है, तेल भी छोड़ दी है। अब हमने जो अपनी पकौड़ियाँ बना के रखी थी उन पकौड़ियों को डाल देंगे इन मसालों में। अब इनको बहुत अच्छे से मसाले में उलट पलट कर लेंगे। देखिए, इस तरीके से मैंने अपनी पकौड़ियों को मसाले में बहुत अच्छे से उलट पलट कर लिया है। अब जैसी आप ग्रेवी खाना चाहते हो वैसा भी आप पानी दे सकते हैं। यहाँ मैंने दो लमसम दो ग्लास पानी लगा दिया है, क्योंकि जब ये पकौड़ियाँ खौल आने के बाद ग्रेवी में रहने के बाद थोड़ी सी और फूल जाएंगी और ग्रेवी को सोक कर लेंगी, इसीलिए थोड़ा सा पानी ज़्यादा लगाना पड़ेगा और इसको दो तीन मिनट तक अच्छे से खौला लेंगे। देखिए, इस तरीके से खौल आ गया है और मसूर दाल की पकौड़ी की सब्ज़ी कितनी बढ़िया बनी है, देखते ही मुंह में पानी आ रहा है, खाने का भी मन कर रहा है बिल्कुल। देखिए, देखने में कलर भी कितना बढ़िया है, बनी भी कितनी बढ़िया है। अभी ये ग्रेवी में रहने से पकौड़ियों का साइज और बड़ा हो जाएगा थोड़ा सा। ऐसी गरम-गरम ग्रेवी में जब जितनी देर तक पड़ी रहेंगी उतनी देर तक इसका साइज भी बढ़ जाएगा और ग्रेवी हमारी कम हो जाएगी। इस तरीके से सब्जी हमारी बनके बिल्कुल तैयार हो चुकी है। अब इसको हम किसी बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे। मैं इसलिए आपको पास से दिखा रही हूँ। बाद में ग्रेवी भी बिल्कुल सोख होने के बाद गाढ़ी हो जाएगी। और इस तरीके से मैंने आपके साथ बहुत सिंपल तरीके से मसूर की दाल की पकौड़ी की सब्ज़ी शेयर की है। देखिए, बिल्कुल अच्छे से सॉफ्ट भी हो गई हैं और सब्जी बनके हमारी बिल्कुल अच्छे से तैयार हो चुकी है। आज मेरे यहाँ कोई सब्जी नहीं थी तो ये सब्जी तो बनती थी जो मैंने आपके साथ शेयर की है। अब इसको सर्विंग प्लेट में निकाल लेते हैं, क्योंकि मैं आपको पास से भी दिखा देती हूँ। देखने में भी अच्छी लग रही थी, खाने में भी बहुत अच्छी लग रही थी। इसको रोटी, चावल, पराठे, नान जिससे एंजॉय करना चाहें, पराठे जिससे एंजॉय करना चाहें कर सकते हैं। ये सब्ज़ी बहुत टेस्टी लगती है, यकीन मानिए मेरे कहने से आप इसको एक बार ज़रूर बनाना। ऐसा भी नहीं है मैंने बहुत ज़्यादा मसाले बताए हों, बिल्कुल घर के सिंपल मसाले से ही आपको ये सब्ज़ी बताई है। आसानी से बिल्कुल कट रही हैं, बहुत सॉफ्ट भी थी और ये भी थोड़ी सी और फूलेंगी जब तक ग्रेवी में पड़े पड़े गरम गरम सब्ज़ी में तो ये और अच्छे से सॉफ्ट हो जाएंगी और ग्रेवी को सोक कर लेंगी। तो इस तरीके से ये सब्ज़ी तो बनती है, आप लोग किचन में दौड़िए और इन सब्ज़ी को बनाइए। उसके बाद मुझे कमेंट्स करके बताना कि आपको ये सब्ज़ी पसंद आई थी और अगर पसंद आई तो क्यों पसंद आई। तो जाते जाते आप सब मेरे चैनल को लाइक करना, बेल आइकन के बटन को ज़रूर प्रेस करना और मेरी वीडियो को कम से कम चार पांच लोगों के पास शेयर कर देना, जिससे मैं कोई भी वीडियो डालूँ तो उसका नोटिफिकेशन आप तक जा सके। और और ये यम्मी सी सब्जी तो एंजॉय करना आपको बनती है, मेरे कहने से आप ज़रूर बनाना। तो जाते जाते लाइक और सब्सक्राइब, बेल आइकन के बटन को प्रेस कीजिए। Thanks for watching. फिर मिलेंगे नई रेसिपी के साथ। बाय।